जय भारत दोस्तों, पता एक देश तब पूरी तरह बर्बाद हो जाता है जब वहाँ के किसान पूरी तरह बर्बाद हो जाते हैं। उस देश की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है जहाँ पे किसान की जो सुंदर सुंदर फसलें हैं वह पूरी तरह बर्बाद हो जाता है। और उसके पीछे रीजन क्या होता है, अभी के अगर मौसम में आप देखें तो क्लाइमेट इतनी ज़्यादा चेंज है, कहीं बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है तो कहीं बहुत ज़्यादा सूखा पड़ रहा है, जिसके कारण हर किसान की फसलें पूरी तरह बर्बाद हो जाती है। जैसे ही किसान जाके अपनी फसल को देखता है, उसकी फसल कहीं बारिश से बह गई है तो कहीं सूखा के कारण फसलें मर गई है। जैसे अगर हम लोग पिछली साल की अगर बात करें, महाराष्ट्र में किसानों के द्वारा लगाए गए प्याज पूरी तरह से बह गए थे। प्याज के जो पौधे थे वह पूरी तरह बर्बाद हो चुके थे। प्याज जो है वह पौधे के अंदर ही सड़ गए थे, जिसके कारण पूरे देश भर में प्याज के जो प्राइसेस है काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे थे। और यह प्राइसेस ऐसे थे जिनको कंट्रोल कर पाना मुश्किल था। उसका इम्पैक्ट क्या हुआ, प्याज के जो बीज है वह लगभग लगभग चार हज़ार रुपये किलो तक बिकी, यानी नॉर्मल प्राइसेस से पाँच गुना महंगा। और यही इम्पैक्ट अगर वही बात आई थी उत्तर प्रदेश में गन्ना किसानों के लिए भी। गन्ना के किसान लगभग गन्ना बर्बाद हो चुके थे। लेकिन अगर आप पूछेंगे कि ये जो किसानों के जो बीज है, पौधे हैं, हमेशा बर्बाद हो जाते हैं और किसान एक बीज खेत में खड़ा होकर सिर्फ अपनी फसल को देखता है, इसका कोई उपाय है या नहीं है? तो दोस्तों इसका एक सबसे अच्छा उपाय है फसल बीमा। अगर आप अपनी जो फसल है उसके लिए बीमा करवा लेते हैं तो यह आपको दो से तीन गुना फायदा दे सकता है। जिस किसान के पास बीमा होता है वे अपनी खेती बिल्कुल उसी तरीके से करते हैं जैसे कि कोई फेस्टिवल, वह एकदम बिल्कुल सेफ होता है। अगर किसी भी तरह के क्लाइमेट चेंज के कारण अगर आपकी फसल बर्बाद हो जाती है, बारिश के कारण आपकी फसल बह जाती है या तो सड़ जाती है, या तो कहीं कहीं बहुत ज़्यादा सूखा देखने को मिलता है, केमिकल्स के कारण ख़राब हो जाती है, तो ये सारे कवर आपको फसल बीमा में मिल जाएंगे। मेनली जो हमारे इंडिया में दो ही तरह के जो क्रॉप्स है वह काफ़ी ज़्यादा लगते हैं। एक रबी फसल जिसमें से आ गई गेहूँ, ओट, मूंग होती है, मस्टर्ड यानी सरसों, आलमंड, ब्रोकली, ये सब जो है ये रबी फसल में आती है, जिसकी बुआई लगभग समझिए तो अगस्त से स्टार्ट हो जाती है और लगभग जनवरी फरवरी तक जाती है। उसके बाद आती है खरीफ फसल, जो सबसे मुख्य फसल कही जाती है हमारे देश की, जिसमें से आ गए चावल हो गए, मक्का हो गया, सोयाबीन हो गया, केतारी यानी शुगर केन, उसके बाद बादाम, कॉटन, ये सब जो है ये खरीफ फसलें हैं। इनको बोने का टाइम जून जुलाई के लगभग होता है और इसके ठीक एक सौ दस से बीस दिन बाद यानी नवंबर दिसंबर में इसकी कटाई कर दी जाती है। अगर एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें हमारी जी डी पी पे, तो जी डी पी में एग्रीकल्चर सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है वह लगभग उनतीस परसेंट के लगभग है। यह एक अपने आप में बहुत ही बड़ा परसेंटेज है हमारे देश की जी डी पी के लिए। नेशनल इनकम यानी नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस को एक रिपोर्ट जारी की गई थी एग्रीकल्चर सेक्टर के रिगार्डिंग, जो हमारी जी डी पी में ग्रॉस वैल्यू ऐड करते हैं।
ये लगभग थी दो हज़ार अठारह उन्नीस की अगर बात करें तो सत्रह पॉइंट छह थी, दो हज़ार उन्नीस बीस जाते जाते यह अठारह पॉइंट चार हो गया था। और इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन क्या था, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा किसानों को मिलने वाला सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था। मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि कौन कौन से ऐसे योजना हैं जो किसानों के लिए चल रहे हैं। दो हज़ार बीस इक्कीस जाते जाते यह डाटा बीस पॉइंट दो परसेंट लगभग हो चुका था। अगर हम लोग बात करते हैं ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन की, यानी एग्रीकल्चर सेक्टर से हमारे कंट्री के अंदर कितना कैपिटल बनता है, दो हज़ार सत्रह अठारह में यह लगभग तीन लाख बासठ हज़ार था। दो हज़ार अठारह में जाते जाते यह चार लाख क्रॉस कर गया। दो हज़ार बीस इक्कीस जाते जाते यह साढ़े चार लाख के लगभग क्रॉस कर चुका था। किसानों के लिए बहुत सारी योजनाएं हैं जो पूरे देश भर में चल रही है। पीएम किसान योजना जिसमें हर किसान को दो दो हज़ार रुपये मिलते हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जिसमें से किसानों को एक पूरी इंश्योरेंस मिलती है उसकी फसल के लिए। नीम कोटिंग यूरिया, agriculture infrastructure, उसके बाद national B N mission, प्रधानमंत्री कृषि योजना। और ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है या अपने आप में समझिए तो ये किसानों के लिए बूंद का काम करती है, किसानों के लिए वरदान का काम करती है। इसके लिए आपको कितना प्रीमियम पे करना होगा मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा। लेकिन एक्चुअली में अगर आप बात करते हैं तो इसमें रबी फसल के लिए आपको प्रीमियम दर जो है वन पॉइंट फाइव परसेंट है, खरीफ फसल के लिए दो परसेंट है, वाणिज्य फसल जैसे सरसों वगैरह के लिए लगभग पाँच परसेंट के लगभग होता है। इसको कैलकुलेट करने के लिए आप नीचे दिए गए वेबसाइट से आप जाएं, इस वेबसाइट को खोलें, वहाँ पे अपनी सीजन सेलेक्ट कीजिए, आप किस वर्ष में खेती करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कीजिए, आपको कौन सी बीमा लेनी है, जैसे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना हमें करना है तो वो सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, लेकिन दुर्भाग्यवश बात ये है कि इसमें झारखंड और बिहार का नाम नहीं है। उसके बाद आप चलिए कोई भी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। भद्रक मैंने डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर दिया। धान की मेन फसल जो खरीफ के लिए सबसे ज़्यादा होती है। उसके बाद आप कितने हेक्टेयर में खेती कर रहे हैं वो सेलेक्ट कीजिए। मैंने तीन हेक्टेयर सेलेक्ट किया। चलिए कैलकुलेट करते हैं। कैलकुलेशन करने के बाद हमारा जो बीमा है वह अड़सठ हज़ार दो सौ पचास रुपये का होगा और दो परसेंट मैंने बताया था खरीफ फसल के लिए, वो लगा करके आपको मात्र चार हज़ार पंचानवे रुपये प्रीमियम पे करने हैं। और आपको सम एश्योर्ड कितने का मिल रहा है, अड़सठ हज़ार का। आपको मात्र उनचास सौ रुपये लगाने हैं और अड़सठ सौ रुपये का बेनिफिट आपको मिल रहा है अगर आपकी फसल बर्बाद होती है तो। अगर नहीं होती तो वो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि किसान हमारे देश में अगर खुश रहेंगे तो पूरा देश ही खुश रहेगा। और इस योजना की खास बात यह है कि इसमें आपको जितना का सम एश्योर्ड मिला है उतना अमाउंट आपको डायरेक्टली आपके अकाउंट में मिलेगा। और इंश्योरेंस कराकर खेती करने का मज़ा बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि एक साल के वारंटी में किसी भी चीज़ को चलाना। तो दोस्तों ये फसल बीमा कराने के लिए आप किसी भी सी एस सी सेंटर पे जा सकते हैं, या तो सी एस सी सेंटर पे ही आपको सारे सुविधाएं मिल जाएगी। जिस कंपनी से भी आप बीमा लेना चाहते हैं, ज़रूरी नहीं फसल बीमा पीएम के द्वारा ही मिले, आप एच डी एफ सी के द्वारा भी ले सकते हैं, आई सी आई सी आई के द्वारा भी ले सकते हैं। बहुत सारी कंपनियां हैं जो बेस्ट है ये फसल बीमा करने के लिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।